तो ज़ाहिर ही में तो मायूस है तालिब, ज़ाहिर ही में तो मायूस है तालिब, बातिन में सबको गले लगाकर रक्स करेंगे। और करते रहे हम गिरिया ज़िंदा रहने तक। गिरिया का मतलब रोना होता है। करते रहे हम गिरिया ज़िंदा रहने तक, अब हम अपनी मौत पे आकर रक्स करेंगे। आखिरी गज़ल है, उसके बाद एक शेर और फिर इख्तिताम करूँगा। खाकर ज़ख्म दिल पर मुस्कुरा रहा हूँ मैं, खाकर ज़ख्म दिल पे मुस्कुरा रहा हूँ मैं। जिसके रीसेंट ब्रेकअप हुए ना उसको ज़्यादा टच करेगा। खाकर ज़ख्म दिल पर मुस्कुरा रहा हूँ मैं, यानी कि ज़िंदगी तुझे ठुकरा रहा हूँ मैं। वो लाल जोड़े में बैठकर फ़ख्र कर रही है तो क्या। अब इस इसको लिखते वक्त एक अलग हैबत थी, यानी कि उसके निकाह का मंज़र और अपनी मैयत का मंज़र मैंने एक साथ बनाया है। तो वो लाल जोड़े में बैठकर फ़ख्र कर रही है तो क्या, यहाँ सफ़ेद पोशाक में कितना इतरा रहा हूँ मैं। और अगला मिसरा मेरी खुद की पर्सनैलिटी को सूट करता है। वहाँ तो चंद मेहमान आए हुए हैं बस, वहाँ तो चंद मेहमान आए हुए हैं बस, गौर कर Poora Sheher Lekar Jaa Rha Hu Mai. और आपको बहुत शुक्रिया भाई, मेहरबानी। जब किसी का इंतकाल होता है तो इन्ना लिल्लाह पढ़ा जाता है, एक दुआ है, किसी का इंतकाल हुआ इन्ना लिल्लाह पढ़ दिया। तो वहाँ निकाह का खुतबा दिया जा रहा है बस, वहाँ निकाह का खुतबा दिया जा रहा है बस, यहाँ सबसे इन्ना लिल्लाह पढ़वा रहा हूँ मैं। वो अपने शौहर की बाहों में है, वो अपने शौहर की बाहों में है, यहाँ ज़मीन के आगोश में जा रहा हूँ मैं। और इस गज़ल का आखिरी मतलब कि वहाँ खामोश हो गया था। जब होता है ना कि अब हम कभी नहीं मिलेंगे, वो आखिरी लाइन जो होती है, तो वहाँ खामोश हो गया था मैं तेरे अश्क देखकर, वहाँ खामोश हो गया था तेरे अश्क देखकर, यहाँ देख कब्र में कितना चिल्ला रहा हूँ मैं।
बस आखिरी शेर, उसके बाद इख्तिताम कर रहा हूँ। शेर वैसे मैं पढ़ता नहीं हूँ, गज़ल ही लिखता हूँ, लेकिन एक शेर आज ही के लिए खुसूसन लिखा था कि ज़िंदा तो हूँ मगर अब जान बाकी नहीं, ज़िंदा तो हूँ मगर अब जान बाकी नहीं, फ़िक्र तो बाकी है मुझ में अब गुमा बाकी नहीं। ज़िंदा तो हूँ मगर अब जान बाकी नहीं, फ़िक्र तो बाकी है मुझ में अब गुमा बाकी नहीं, मुफलिसी और दीरगी दोनों में घिर चुका हूँ मैं। यानी वही है ना कि गरीबी भी और अकेलापन भी, तो मुफलिसी और दीरगी दोनों में घिर चुका हूँ मैं, यानी ज़िंदगी में अब कोई इंतहा बाकी नहीं। और भाई आखिरी शेर है महफिल का भी और शेर का भी, आखिरी शेर है कि हर मज़हब है मुझ में पर न जाने क्यों, हर मज़हब है मुझ में पर न जाने क्यों, अब सिर्फ एक मुल्क हूँ हिंदुस्तान बाकी नहीं। बहुत शुक्रिया अजीज़ान, बहुत शुक्रिया।